Hello students, आपने फिफ्थ चैप्टर के बारे में जो बेसिक इंट्रोडक्शन था वो प्रीवियस वीडियो में देख चुके हैं। अदरवाइज आप एक बार वो वीडियो एक बार आप अच्छे से समझिए बेटा, तभी आप नेक्स्ट क्वेश्चंस को अच्छे से क्लियरली कर पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज 5.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट देख लेते हैं बेटा। अपने NCERT मैथ में अपनी स्टेटमेंट देखेंगे क्या है। In which of the following situation does the list of number involve makes an AP and why. यहाँ पे हमें कुछ सिचुएशंस गिवन है, यहाँ पे हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सी सिचुएशन एपी फॉर्म कर रही है और अगर कर रही है तो वो वाई क्यों कर रही है वो हमें बताना है। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन पे देखेंगे क्या है। The taxi, the taxi fare after each kilometre when the fare is rupees 15 for the first kilometre and rupees 8 for the each addition kilometre. ये कह रखा है उसने, क्या कहा है बेटा कि एक टैक्सी का किराया है फर्स्ट किलोमीटर के लिए तो 15 रुपीज़ है, उसके बाद अदर जो किलोमीटर आप मूव करेंगे उसमें ट्रैवल करेंगे तो उसका जो किराया है वो कितने रुपीज़ है, 8 rupees for the next kilometre के लिए है। तो ये बताना है कि ये सिचुएशन हमारी एपी है या नहीं है। उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले लिख लेंगे taxi fare for first kilometre, taxi fare for first kilometre उसने दे रखा है फर्स्ट किलोमीटर के लिए जो कि फेयर है वो कितने रुपीज है, 15। तो टैक्सी फेयर फॉर 2 किलोमीटर, अगर 2 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करता है तो कितना किराया लगेगा उसको, 15 तो ऐड हो जाएगा पहले में, प्लस में 8 किलोमीटर पर किलोमीटर का रखा है उसने, वो 8 रुपीज़ पर किलोमीटर, तो 8 रुपीज़ और ऐड हो गया तो कितना आ गया, 2 किलोमीटर अगर ट्रैवल करेगा तो 23 रुपये उसको पे करने पड़ेंगे। टैक्सी फेयर फॉर 3 किलोमीटर, अब 2 किलोमीटर का तो 23 है, अगले किलोमीटर के लिए 8 रुपये और देने पड़ेंगे तो कितने रुपए हो गए, 31 हो गए। इस तरीके से क्या हो गया, हमारी ये टर्म निकाल ली हमने, 3 या 4 टर्म निकाल लेनी है, तो क्या बन गई हमारी सीरीज 15, 23, 31, इस तरीके से। अब क्या करना है हमने एपी चेक करने के लिए बेटा क्या चेक करेंगे, कॉमन डिफरेंस चेक करेंगे। ये होती है हमारी फर्स्ट टर्म टी वन, ये सेकेंड टर्म टी टू, ये थर्ड टर्म टी थ्री, इस तरीके से लिख लेते हैं। अब कॉमन डिफरेंस निकालना है, डी इज इक्वल टू क्या होता है बेटा, T two minus T one. Always क्या करना है, second term minus first term. तो टी टू क्या है हमारा 23 माइनस में फर्स्ट टर्म क्या है 15, तो 23 माइनस 15 क्या आ गया 8। नेक्स्ट देख लेंगे टी थ्री माइनस क्या करेंगे टी टू, थर्ड टर्म में से सेकंड टर्म सब्ट्रैक्ट करके देख लेंगे कितना आ गया, थर्टी फर्स्ट माइनस 23, दोनों को सब्ट्रैक्ट किया तो वैल्यू क्या आ गई हमारी 8। तो यहाँ पे क्या देखा हमने, जो कॉमन डिफरेंस है वो क्या है, लिख देंगे common difference is same So it is an AP. आपको पता लग गया, अगर कॉमन डिफरेंस सेम है तो ये क्या फॉर्म कर लेगी, एक एपी फॉर्म कर लेगी। चलिए सेकंड क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं। इसका सेकंड पार्ट क्या है, सेकंड पार्ट अपना रीड करेंगे बेटा, NCERT मैथ में देखेंगे।